हलो दोस्तों स्वागत है आपका सेविंग टिफ्स चैनल में तो दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे सिलाई मसीन में चाप को बदलना हम आज वैसे चाप को लगाएंगे जिसके तुरू हम लोग चैन को सील सकते हैं या फिर मोती वाले लेस को तो दोस्तों यहां पर नॉर्मली यह और ऐसा चाप होता है तो इसे आपको इसकूरू से खोल लेना है खोलने के बाद हम लोग जो सिंगल फूट वाला चाप होता है उस चाप का इस्तिमाल करेंगी सिंगल फूट वालज चाप है यह आपको दुकान में 50-30 रुपे में मिल जाएगी और अगर आप उनलाइन में लोगे तो थोड़ा से ज्यादा लगता है और लाइन में लेने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है आप वहां से डाइरेक्ट खरिच सकते हूं यहां पर हम लोग चाप को सेट कर लिए चाप को सेट करना कोई ज्यादा टफ होता नहीं है यह काफी असान है यहां पर आपको इस बात का थोड़ा सा धियान रखना है कि चाप को टेड़ा सेट ना करें वरना आपकी निदिल तूट सकती है अब यहां पर हमने दाग को बाहर कर लिया है अब यहां पर चाप पर हम लोग सिलाई करेंगे तो यहां पर कपड़े को आपको लेना है और लेस अगर आपको लगाना हो तो आप इस बात का धियान रखें कि आपको लेस उपर से जोड़ना है या फिर नीशे से जैसे कुछ कुछ चीज़े होती है कि जिसमें हम लैस उपर से जोड़ते हैं और इसके उपड़े को दूसरा कपड़ा देंगे इस वज़ा से लेकिन अगर हमें सिर्फ लैस को ही जोड़ना है तो हमेशा लैस को नीचे की तरफ रखें और कपड़े को उपर की तरफ यहां पर हम लैस को उपर की तरफ रखें हैं तो हलाकि यह एक गलत प्रोसेस है ठीक है अगर आप जोड़ेंगे तो लैस को नीचे के तरफ रखें अब यहां पर हमने लैस को नीचे के तरफ रखके सिलाई कर रहे हैं तो यहां पर लैस को नीचे रखके सिलाई करने से यह होत वो थोड़ा सा टेड़ा भी दिख सकता है क्योंकि कपड़े के ऊपर से तो लेस वैसे भी सुटेबल नहीं लगनी है और दोस्तों इसके जिन पर जो आपको वेवसाइट दिख रहा है यहां से आप उनलाइन सिलाई से डिटेट सारे समान खरिश सकते हो और आपसे एक चैनल पर जहां पर आप सिलाई से डिलेटेट सारी वीडियो देख पाएंगे यहां पर हमारे चैनल में बहुत सारी ऐसे वीडियो मिलेंगे जिससे आपको कुछ सीखने को मिलेगा और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब और अपने दोस्तों के साथ सेयर करना ना भोलें धन्यवाद मिलते हैं फिर किसी ऐसे हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाएंगे